वाह भाई, दुनिया भर की CREATIVE CREATIVE कमेंट्स, क्योंकि लोगों को लगता है कि भाई सर्वर बस आसान है कि ऐसे ही चल जाता है, पर ऐसी बात नहीं है। सर्वर में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो किसी एडमिन को करने पड़ते हैं, और मैंने उसमें एक CREATIVE यूज़ किया था, मुझे पता है मैंने वहाँ पर किया था, वो कैसे किया था और क्यों किया था मैंने, वो सारा मैं एक रो फुटेज में दिखाने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपको बताऊँ कि जो मल्टीप्लेयर का सर्वर होता है वहाँ पर कुछ एडमिन्स होते हैं जो वहाँ पर कंट्रोल करते हैं सर्वर को। जैसे कि hipixel, वहाँ पर कुछ लोग घूमते रहते हैं जो कि दिखते नहीं है सर्वर में, लेकिन घूमते रहते हैं फिर भी, ताकि वो चेक कर सके कि कौन हैक कर रहा है या कौन क्या एक्टिविटी कर रहा है, वो सारी चीज़ों को हैंडल करने के लिए। वैसे हमारा काम इतना बड़ा नहीं है, लेकिन हमारे सर्वर में कुछ ऐसे इशू हो जाते हैं कभी-कभी जो कि लैग करना शुरू कर जाते हैं चीज़ें। तो वैसे हुआ क्या था मैं आपको रो फुटेज में ही दिखा देता हूँ। तो जब हम केस के लिए वहाँ पर गए थे, वहाँ पर हमें एक जज की ज़रूरत थी और जो हमारा मेन जज था वो आया ही नहीं था, इसलिए हमें एक
कहा?
देखो।
एनपीसी बनाना पड़ा था। लेकिन जब हमने एनपीसी बनाया तो उसके चक्कर में और लैग के चक्कर में वहाँ पर कितने सारे एनपीसी अपने आप ही आ गए
दो।
रिलैक्स बाबा।
जो कि आपको दिख रहे होंगे। तो इन एनपीसी को हटाने के लिए मैंने सिद्धार्थ को एनपीसी वोट दिया ताकि वो हटा सके, लेकिन वो बोल रहा कि भाई मैं हटा नहीं सकता वगैरह वगैरह। उसका इशू है कि CREATIVE mode में जाना पड़ेगा उसे, तभी हटा पाएगा, लेकिन किसी के पास एक्सेस ही नहीं है, सिर्फ एडमिन्स के पास होता है एक्सेस। तो फिर मैं गया CREATIVE mode में और मैंने वोंड निकाली वो वाली जिसे मैं एनपीसी को कंट्रोल कर सकूं, क्योंकि ये क्राफ्टेबल नहीं होती चीज़ें।
मैं दूर जाके डिलीट कर रहा हूँ बाबा ये कहाँ पे बार बार क्लिक हो रहा है और मेरा दो डंडी क्यों आ गया पता नहीं।
और फिर मैंने एक एक करके सारे एनपीसी को रिमूव किया जितने भी एक्स्ट्रा लगे हुए थे।
जोवियो रोजो को डिलीट करना है ना?
तो अगर उन्हें एडमिन नहीं हटाएगा तो भाई कौन हटाएगा, सर्वर किसी ना किसी को तो मैनेज करना होता है ना।
और कौन है? राम किशन।
इस शार्प शीटों को बाहर नहीं कर सकते।
बाकी तो आप मेरी सारी वीडियो देखते हो, जितने भी क्रिएटिविटी के काम करता हूँ सारे आपको दिखते हैं और सारे मैं वीडियो में दिखाता हूँ। और हाँ, सर्वर का एडमिन मैं ही हूँ
हाँ।
अरे फिर पीछे आ गया।
तो इसलिए मेरे पास कंट्रोल है, बाकी फोर एक्स के पास भी कंट्रोल है और एमसीपी हिंदी के पास भी कंट्रोल है, क्योंकि भाई सर्वर कभी-कभी ऑफलाइन होता है तो
ऐसा ही तो है।
एक सेकंड रुको।
उनको एक्सेस करना पड़ता है, उसको चलाना पड़ता है सर्वर को, और बहुत सारे काम होते हैं जो कि मोड्स को चेंज करना पड़ता है,
जज किसको देख रहा है?
पता नहीं।
उनमें कुछ एडॉन्स ऐड करने पड़ते हैं मोड्स में, उन मोड्स को चेक करना पड़ता है, वो सारे काम करने पड़ते हैं हम तीनों को।
वो फिर पीछे मुड़ जाएगा।
और कभी-कभी तो आसपास का ड्रॉप आइटम इतना सारा हो जाता है कि उनको हटाना भी पड़ता है मुझे कई बार, जिसके लिए मेरे को फिर से CREATIVE मोड में आना पड़ता है, क्योंकि अगर नहीं हटाऊंगा तो दूसरों के चंक लोड नहीं होते और वो ज्वाइन
चलो।
जज चचा ज़ॉम्बी टाइप देख रहे हैं उसको ठीक करना है।
नहीं हो पाते। और ये अभी भी कुछ लोगों के साथ हो रहा है कि कुछ लोग ज्वाइन नहीं हो पाते सर्वर में, बहुत सारे ऐसे
हाँ हाँ आ गया।
ना वहां कर रहा हूँ तो बार बार वो हो जा रहा है।
लोग हैं जो सर्वर में आ ही नहीं पा रहे हैं, और यही इशू है कि लैग हो रहा है बहुत ज़्यादा। और हाँ, अगर कोई प्लेयर बीच में CREATIVE mode पे आएगा तो भाई जो दूसरे लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं और जो लाइव आ रहे हैं, जो कॉपी वगैरह पूरे पूरे टाइम लाइव रहते हैं, और कितने सारे लोग हैं जो दोपहर को शाम को लाइव आ रहे हैं सर्वर पे, तो भाई उनको भी तो परेशानी होगी ना कि दूसरों की वजह से कि CREATIVE mode बार बार दिख रहा है, कभी मैं क्रिएटिव में जा रहा हूँ, कभी सर्वाइव में जा रहा हूँ, और मैं भी तभी आता हूँ जब तक कोई इशू ना हो।
मैं इधर खड़ा रहूंगा, ये मेरे को देखता रहेगा। चलो।